पलवल जिले में दशहरा उत्सव को लेकर पलवल की रामलीला कमेटी की ओर से तमाम तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, जिसको कहा जाता है कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी बड़ी धूमधाम से पलवल जिले में दशहरा उत्सव पलवल के नेताजी सुभाष जो अपना स्टेडियम है उसके प्रांगण में उत्सव मनाया जाएगा, जहां कल 5 अक्टूबर को बड़ी धूमधाम से यहां पर दशहरा उत्सव मनाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि हजारों की संख्या में लोग यहां पहुंचते हैं और बड़ी धूमधाम से जो रावण दहन का जो उत्सव मनाया जाता है उसको लेकर तमाम तैयारियां यहां पूरी की जा चुकी हैं, जिसको लेकर मेरे साथ जो लगातार पिछले कई सालों से लगातार जो रामलीला कमेटी जिस जो यहाँ पर काम कर रही है वो आज उनके पदाधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं। वहीं आपकी मुलाकात करवाएंगे। अब तक तो आपने रावण को देखा, रावण का रूप भी देखा, लेकिन आज जो व्यक्ति, जो आदमी रावण का रूप धारण करके कल रोल अदा करेगा उससे भी आपकी मुलाकात कराएंगे। आइए सबसे पहले जो रामलीला कमेटी के प्रधान हैं सुशील कथूरिया जी, उनसे बातचीत कर लेते हैं कि किस तरह की तैयारियां चल रही हैं और क्या उसमें कोई काम पूरा किया। नमस्कार जी कथूरिया साहब।
जय श्री राम।
कथूरिया साहब, कल रावण दहन किया जाएगा और लगातार कई वर्षों से आपकी ओर से यहाँ पर रावण दहन का जो कार्यक्रम चल रहा है और उसके उसी को लेकर कल भी एक उत्सव मनाया जा रहा है, तो किस तरह की तैयारियां हैं, किस तरह की तैयारी पूरी कर ली गई है?
दावण रावण दहन लगभग हम तिहत्तर साल से मनाते हैं और लगभग पूरी तैयारी हो चुकी। रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ के पुतले हर साल बुलंदशहर से कारीगर आते हैं, जिसका आतिशबाजी का भव्य पर प्रोग्राम होता है, जिसके मुख्य अतिथि श्री दीपक मंगला जी हैं और बैंड जो आगरा से आते हैं अपने, एक तो बैंड है जी अपना Sudhir band, Milan band, Raju band Jewar का, और एक जहांगीरपुरी का रवि है, एक शाह नपीरी है खुदा बख्श की राय की। बहुत अच्छा भव्य प्रोग्राम होता है, एक पलवल का ऐतिहासिक मेला होता है। यहाँ सब लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना आएँ और इसके सौभाग्यशाली हैं हम जो इस भाव इतने सालों से हमारे जो बुजुर्ग हैं श्री परमानंद जी कालड़ा, दीवान चंद जी बाटला, जिनके हमारे भैया हर साल जो एक दिल्ली से लेकर आगरे तक जो रावण का रोल अदा करते हैं हमारे भैया हरीश बाटला जी, उनका तो कहना ही क्या है। हमारी सभा के ये समझ लो उनके बगैर तो अधूरा ही रहता हमारा दशहरा। जब तक हैं वो हमारी जान है और ये हमारे साथ आए और आज भी अपना सारा कारोबार छोड़कर हमारे बीच इस दशहरे को देखने के लिए और इसको भाई कोई गतिविधि में कोई कमी ना रह जाए, आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे हरीश बाटला जी।
की संख्या में कल उनको जनता देखने के लिए आएगी। आइए उनसे मुलाकात कर, कराता हूं। मेरे साथ हैं हरीश बाटले जी, जो कि लगातार कितने सालों से रावण का रोल अदा करते आ रहे हैं। मैं उनसे बातचीत कर लेता हूं। नमस्कार बाटला जी।
नमस्कार, जय श्री राम।
हरीश जी, लगातार बहुत सालों से आप इस तरह से रावण का रोल अदा करते आ रहे हैं, तो कैसा आपको अब तक अनुभव रहा है और कैसे आपको ये प्रेरणा मिली कि मैं रावण का रावण का रोल अदा करूं?
लगभग तैंतीस साल मुझे रावण का रोल करते हुए हो गए हैं। और प्रेरणा की बात यह है कि सुशील जी ने कहा, भाई रावण का रोल करके देखो आप। मैं उससे पहले हनुमान का रोल किया दो साल। तो बस बातों बातों में ही अपना जो है रावण का रोल सिलेक्ट किया और प्रभु कृपा से, भगवान भोले शंकर की कृपा से जब से लगातार रावण का रोल करते आ रहे हैं। प्रभु शक्ति देता है, हम अपना कर्म करते हैं।
हरी जी, जब आप रावण का रोल अदा करने जाते हैं, जब आप वस्त्र धारण करते हैं, तो क्या आपका कुछ अनुभव होता है या कुछ ऐसा लगता है कि मैं ये रोल अदा कर रहा हूँ, क्या मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो आपकी अंतरात्मा उसमें क्या कहती है?
अंतरात्मा तो बहुत कुछ कहती है, परंतु भगवान शंकर के समस्त नतमस्तक होकर जब हम भगवान शंकर से आशीर्वाद लेते हैं रूप धारण करके, तो अपने आप में ही मतलब एक वो रावण वाला प्रभाव, चाहे आवाज़ लगा लो चाहे हाव भाव लगा लो, उसी प्रकार से अपने आप बनते चले जाते हैं। और लोगों के इसी रूप, लोग इसी रूप को देखने के लिए जो है रास्ते भर में रोक रोक कर कहते हैं कि डायलॉग सुनाओ और कुछ वो करिए।
आपको हरी जी लंकेश के नाम से पूरा पलवल जिला जानता है, जहाँ भी जाते हैं लंकेश ही लंकेश कहलाने लगते हैं, बार बार हर जगह आपको इसी नाम से परिचय भी होता है। एक आपका बड़ा प्रसिद्ध डायलॉग है जिसको सुनने के लिए कल हजारों लोग पहुंचने वाले हैं, क्या वो डायलॉग आप सुना सकते हैं?
हाँ हाँ ज़रूर।
जी।
लंकेश्वर हूँ मैं, लंका का ईश्वर, दानव हूँ भगवान नहीं, रावण हूँ मैं राम नहीं, मुझसे किसी भी तरह का रहम क्यों गए हैं। और प्रेरणा की बात यह है कि सुशील जी ने कहा, भाई रावण का रोल करके देखो आप। मैं उससे पहले हनुमान का रोल किया दो साल, तो बस बातों बातों में ही अपना जो है रावण का रोल सिलेक्ट किया और प्रभु कृपा से, भगवान भोले शंकर की कृपा से जब से लगातार रावण का रोल करते आ रहे हैं। प्रभु शक्ति देता है, हम अपना कर्म करते हैं।
हरी जी, जब आप रावण का रोल अदा करने जाते हैं, जब आप वस्त्र धारण करते हैं, तो क्या आपका कुछ अनुभव होता है या कुछ ऐसा लगता है कि मैं ये रोल अदा कर रहा हूँ, क्या मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो आपकी अंतरात्मा उसमें क्या कहती है?
अंतरात्मा तो बहुत कुछ कहती है, परंतु भगवान शंकर के समस्त नतमस्तक होकर जब हम भगवान शंकर से आशीर्वाद लेते हैं रूप धारण करके, तो अपने आप में ही मतलब एक वो रावण वाला प्रभाव, चाहे आवाज़ लगा लो चाहे हाव भाव लगा लो, उसी प्रकार से अपने आप बनते चले जाते हैं। और लोगों के इसी रूप, लोग इसी रूप को देखने के लिए जो है रास्ते भर में रोक रोक कर कहते हैं कि ये डायलॉग सुनाओ और कुछ वो करिए।
आपको हरी जी लंकेश के नाम से पूरा पलवल जिला जानता है, जहाँ भी जाते हैं लंकेश ही लंकेश कहलाने लगते हैं, बार बार हर जगह आपको इसी नाम से परिचय भी होता है। एक आपका बड़ा प्रसिद्ध डायलॉग है जिसको सुनने के लिए कल हजारों लोग पहुंचने वाले हैं, क्या वो डायलॉग आप सुना सकते हैं?
हाँ हाँ ज़रूर।
जी।
लंकेश्वर हूँ मैं, लंका का ईश्वर, दानव हूँ भगवान नहीं, रावण हूँ मैं राम नहीं। मुझसे किसी भी तरह का रहम की उम्मीद ना रखना। बड़े बड़े देवता, दिक्पाल, गंधर्व जिसके दरबार में हाथ बांधे खड़े रहते हैं, काल का भी काल कहलाने वाला इंद्रजीत का पिता लंकेश्वर, दशानन, दस कंदर, दस ग्रीव, बीस भुजा, दस शीश, महाराजा रावण को उन दो वनवासियों का भय दिखाते हो। जुबान।